नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू पी बी आरे स्टेडी, कैसे हैं आप सभी, आपकी अपनी जीरो लेबल की क्लास में आप सभी का मेराज कुमारे दुबंसी बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मित्रों, हमारे जीरो लेबल क्लास का उद्देश ये है, कि इंडिया में हर किसी को गड़ित आए, भारदेश में हर किसी को मैध आए, पढ़ेगा इंडिया, तभी तो पढ़ेगा इंडिया और इसी मिसन को लेते हुए हमने जीरो लेबल से कलास शुरू किया है मतलब वो कलास जिससे आप पढ़ते नहीं सीखते हैं जी बिल्कुल सही हम आपको हासिल वाला जोड उधार वाला घटाना से ले करके गड़ित सुरू किये हैं और हमारा ये मिसन जो है इसी तरह से आप लोगों के साथ सफल बनता रहेगा इन उविदों के साथ चलिए सुरू करते हैं आज कच्छा चार की गड़ित बिल्कुल स्टार्टिंग से इसके पहले भी आप लोगों ने कच्छा चार की गड़ित पढ़ लिया होगा लेकिन दुबारा आपकी सिकेंड बैच होगी ठीक है जान दिजिएगा चोटी और बड़ी संख्या आज हम देखेंगे जैसे आप लोग सुने होंगे माल लेते हैं आपके भाई ये या बहन है तो आप चोटे होंगे अपने भाई से या बहन से या बड़े होंगे पांच आठ या आपसे ज्यादा दे दिया मनते पांच दे दिया और आपको कितना दिया दो अब आप इतना दोनमान लगा सकते हैं कि उसको पांच दिया आपको दो दिया तो किसका ज्यादा है सिंपल सी बात है उसका ज्यादा आपका कम है वैसे भी छोटों का ज्यादा बाद होता है देखिए जैसे कि अगर आपको दिखाएं यह तीन है और यह दो है अब आप सभी लोग बता सकते हैं यह हमारा दाहिना हाथ है यह बाया अत है दाहिने हाथ में ज्यादा है कि बाया में, इसको मती नहीं है, गाव माइक्रोफोन, इसको मैं नीचे कर लेता हूँ, ये, OK, Marker Only, Marker, ये 3 ने 2 है, कौन ज्यादा है, ये दाहिना ज्यादा है, ये बाया है, इसको तो किसी की जरूरत ही नहीं है, बहुत लोगों को जरूरत है इसकी, और 50,000 लोग जुड़े हैं, 50,000 लोग इसी को देखने के लिए, आईए दिखाते हैं, 5 और तीन में कौन बड़ी है, सब लोग जानते होंगे चल्दी से कमेंट करें, जितने भी लोग देख रहे हैं,였जा कोई आईसा नहीं ज्यानता हूँ, 5 बड़ा है की तीन बड़ा है की कोई नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सबता कोई नहीं, पांच ये तिन में कोई न कोई बड़ा है सब जानते हैं सिंपल में पांच बड़ा है दूसरा question प्या जाओ 12 और 18 में कौन बड़ा है या फिर कौन बड़ी है कुछ भी बोल सकते हैं इसमें नमबर में कोई gender नहीं होता है male female का 9 जट जट तो कौन बड़ा है 18 बड़ा है सभी जानते हैं सिंपल में है ना लेकिन एक सवाल जो बड़ा 8 बड़ा सा है वो ये 9, 7, 12, 6 का बढ़ते करम में मान क्या होगा और मित्रों बढ़ते करम को हम लोग बोलते हैं आरोही करम आरोही करम बोलते हैं इसे English में बोलते हैं Ascending Order या Increasing Order तो जल्दी से बता दो इसमें से कौन सा Option सही होगा फटाबट कमेंट करें ज़्यादा टाइम नहीं है बहुत जल्दी करें जी समझ गए होगे ना आप लोग कौन बड़ा है इसमें से बिल्कुल समझ गए होंगे क्योंकि आप लोग काफी समझधार हो रहे है है ना अब आप बोलेंगे जी समझधार हो ने के जिन्दगी ने समझधार बना दिया होता ऐसा चलिए देखते हैं देखिए बड़ते करम में क्या करते हैं हम लोग जैसे आपने देखा होगा बच्पन में प्रार्थना होती थी स्कूल में जहां हम लोग पढ़ते थे अब भी होता है लेकिन उसमें नियम क्या होता था सुबा साम प्रार्थना होती थी जो सबसे छोटा होता था वो सबसे आगे खड़ा होता था उससे जो बड़ा होता था उसके पीछे, उससे जो बड़ा होता था वो उसके पीछे, हम लोग थोड़े बड़े देखते थे, हम लोगो सर मार मारे के सबसे पीछे खड़ा करते थे, क्यूं? देखें, बहुत जादा बड़े तो नहीं, देखें, हम से छोटे बच्चे रहते तो ऐसा क्यों होता है ऐसे देखने में अच्छा लगता है अच्छा कैसे लगता है वो मैं आपको दिखाता हूँ इस को मिटा करती ध्यान दीजिएगा सबसे चोटे सब से पहले उसके बाद फिर उससे बड़े फिर लाश्ट में जो है वो सबसे बड़े और हां अगर जो बढ़ रहा हुबर है ना बढ़ रहा है ना यह देखिए नंबर एक दो तीन चार पांच छठा इस्टेज ऐसे तो आपकी तरक्की का अधराब भी बढ़ता है ना वेवेरे स्टेडी पे आपका ऐसे बढ़ रहा है कैसे देखिए अब इसमें आप सिंपल सानुमान लगा सक तो समझ के ना चोटा बढ़ा अब ये करम क्या होता है नहीं टीजिए गाई जिसका इसको यहां लिखेंगे नीचे यहां पे सबसे चोटा कौन है 9 7 12 6 नमचिका आपकास सबसे बढ़ा उपर को जारा ना बढ़ता हुआ है बिलकुल समझने वाली चीज है एक्तम आसान सा है बबू की करना तो यह हो गया आपका बढ़ता करम अगर इसी सवाल में आप से बोलते हैं घंटता करम कैसे लिखेंगे जिसे आप लोग इंगली से बोलते हैं करते हैं सबसे पहले सबसे चोटा फिर उससे चोटा और फिर लाज्ट में सबसे चोटा करते हैं ठीक है तो एक तरफ से चलेंगे सीरियल से सबसे पहले जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसको करेंगे उसके बाद उससे चोटा और फिर उसके बाद उससे चोटा ठीक है जैसे शोटे किये इसमें सबसे बड़ा कौन सा है 12 नो साद छे इन में सबसे बड़ा कौन है सभी लोग जानते है सिंपल में आइस सबसे वड़ा है है नौ तो क्या करेंगे Lasgo सबसे उपर लेवल फे लिखेंगे यानि डेखे सबसे मुंचा लेबल यह ना यह इससे चोटा कॉने साथ सबसक्राने सबसे आ zuबड़ ईप दूब कि नमबर पर लिखेंगे फिर फूर्टे कर पना इसे चोटा कौन सा है ठीक है तो अगर आपको कोई confusion है तो आपनी संग कुछ बोल सकते हैं नहीं तो आगे देखते रहें